एक जनपद एक उत्पात के अंतरगत फिरोजाबाद के काच से बना हुआ ये राम दरबार उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री योगी आदेतनाजी माननी पधान मंत्री जी को भेट कर रहे हैं पिछले आठ वर्ष देश और प्रदेश के लिए अद्भुत बदलाव के वर्ष रहे हैं किसी भी उद्ध्यमी को बार बार दप्तर के चक्कर ना काटने पड़े इसके लिए हम खुद आगे बढ़ करके उनका सहयोग करें प्रदेश सरकार के अधिकारियों और उदमियों के बीच बेहतरीन तालमेल इस्ताफित हुआ है और हम सब मिलकर उत्तर प्रदेश को ओधोगिक विकास में नमबर वन बनाने के लिए काम कर रहे हैं आज के इस उसर पर मैं ओधोगिक विकास विभाग के A.C.S. सिरी अरविंद कुमार जी और उनकी पूरी टीम को बधाई देता हूँ जिनोंने राद दिन मेनत करके इस ग्राउंड बेकिंग सेरिमनी को सफल बनाने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी है मानी प्रधान मंत्री जी हम आपको भरोसा दिलाते हैं कि मानी मुख मंत्री जी के S.S.V. नेतित में उत्तर प्रदेश को ओधोगिक विकास की नई उचाईयों पर ले जाएंगे यहाँ पर उपस्तित सभी उदमियों को हम विस्वाद दिलाना चाहते हैं प्रदेश में आपके हित पूर्टा सुरच्छित और संदच्छित है हम सभी को मानी प्रधान मंत्री जी का एवं मानी मुख मंत्री जी का बहुमूले मार्व दरसन प्राप्त होना है अता मैं अपनी बात को आगे न बढ़ाते हुए एक बार फिर से मानी प्रधान मंत्री जी के मानी प्रधान मंत्री जी मानी मुख मंत्री जी सभी गड़मान अत्तियों उद्धिम्यों का हार्दिक स्वागत और अभिनन्दन करते हुए अपनी वानी को विराम देता हूँ धन्यमाद जय हिंद मानि प्रदानमंति जी अभी कुछ दिन पहले हम सभी ने कौार्ट सम्मेलन की एक तस्वीर देखी जिसमें विश्व के तमाम बड़े नेता आपके पीछे चल रहते वह तस्वीर देखके भारतियों ने गर्व का अन्भो किया और सभी के मन में यह भाव था कि हिंदी फिल्म का वगाना आपके सस्वी नेत्वित में सकार होता दिखाई दे रहा है अपना भारत वो भारत है जिसके पीछे संचार चला संसार चला और आगे बढ़ा भगवान करे ये और बड़े बड़ता ही रहे और फूले फले धन्वाद जैहिन जैभारत उद्योग जगत के प्रतनिधियों के रूप में सर्व प्रथम मैं अडानी समूह के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक श्री गौतम अडानी जी को उनके संबोधन के लिए अमंत्रित करता हूँ यह मेरा सोबा गया है कि आज मुझे दो ऐसे मान नेताओं के साथ उपस्तित रहने का मौका मिला है जो नाया भारत बनाने के लिए अथक प्रयास कर रहे है मानने मुख्यम्बंत्री जी उत्तर प्रदेश के लिए आपका विजन आपकी अनुसासित जीवन साहिली काम के प्रति आपकी निष्टा सर्वांगिन विकास के तरफ आपका जुकाव और एक्जुकिशन की शमता पिरनात्मक है जीस तरह आप उत्तर प्रदेश में कानुन विवस्ता में सुधार लाए और गुड गवर्नन्स की मिसाल कायम की उससे आज उत्तर प्रदेश पोग्राम इंप्लिमेंटेशन में बारत का सर्वात्नम प्रदेश बन चुका है हम इतने राजियों में काम करते हैं और मैं विश्त्वास के साथ कह सकता हूँ कि चाहे बात गंगा एक्स्प्रेस वे प्रोजेक्ट की हो या आन्य किसी भी प्रोजेक्ट की आपके नेतुर्तों में उत्तर प्रदेश प्रशासन का प्रोफेशनलिजम और तेजी से निर्णाय लेने की शमता आस्चेरे जनक और सरानी है आपका विजन मानन ये प्रदान मंत्री जी के नेशन बिल्डिंग के विजन से जिस तरह मेल खाता है या कोई अन्य राजियों के लिए एक मिसाल बन चुका है Honorable Chief Minister, you are establishing the foundation on which UPS trillion dollar economy will be built Let me now talk about the Adani Group's investment in Uttar Pradesh We are investing over 70,000 crores in the state We anticipate this investment creating over 30,000 jobs Of this investment, rupees 11,000 crores has already been spent across our transmission, green energy, water, agri-logistics and our data center business We are also investing rupees 24,000 crores on road and transport infrastructure And rupees 35,000 crores on multimodal logistics as well as defense sectors It is a proud moment to share that we are setting up South Asia's largest ammunition complex at Kanpur This is the largest private sector investment in UP defense corridor Our large investment are a sign of our confidence that Uttar Pradesh of today will define India of tomorrow Mytron, I am our part of this issue If I am not changing the mind of the problem, I want to change our mind Sarojini Nairuji's fundamental idea about what I want to do I want to change his mind to change our mind When I think about it, I want to change my mind I want to change my mind to change my mind हमारे मारणय प्रदान मंत्री जी और उत्तर प्रदेश के मुख्यम मंत्री जी के सिद्धान्तों को सायद इन चंद पंक्तियों से बेतर और किसी तरीके से नई दर्साय जा सकता है मुझे गर्व है कि अदानी ग्रूप यूपी के विकास में सयोग दे पा रहा है दन्यवाद जाहिंद अब मैं रूद करूंगा आधित्य बिरला ग्रूप के अध्यच श्री कुमार मंगलम बिरला जी से क्रपया मंच पर पधारे श्री कुमार मंगलम बिरला अनख को देखे बिरला मंगलम बिरला जी ऑट्यक्र श्री को में हित्य ही इंद प्रदी जन म democrats जईस in और्य जारूष σजे। कर देखे लूब में यूदू अन इजन कर देखे प्रदिख कर Śी अधू प्रिफ लूब्य प्रिणाव Queenchem रहे कोंग और थ campaign out a soul तोक रूट इन रेनुकूत विच भी तुक रूद जान रेनुकूत व रूट अज रवे लिग वागर प्रदेश क्राश्वा दूश भी जार्च फे लोग बाइज बाइन को में प्रदेश ओंग दूड्यू अगूवर अजिज कोई प्रदेश अंग प्रदेश अजियुट C.R. और चुमिव陽 प्रीद लिल्टाम। काथ उर्सेट और 5,00 अली एंज माने शेंने रुप शोप्रिराग्टेड को 1.0 लिल्टाम। उक्रा अज का इसे अडिरक औरны समي खमिलमेंजों को प्रवाटिशन प्रद्रीशा की है थालिए आप्रदीश है इत इत्रीशन टोनेंगे इसने भीजड़ फ। नग्राइश डिज़ एक most remarkably under the dynamic leadership of our Chief Minister. UP has become today clearly one of the most attractive destinations for investment in India. As they say, double engine की सरकार के चलते विकास को मिली एक नई रफतार, a progress in the way UP is progressing under the leadership of Chief Minister Yogi Adityanadji, and the guidance of our Prime Minister, Modi. As an early investor in the state's journey of industrialization, we feel very enthused by this new face of Uttar Pradesh. It is no longer a state that is content being a lagging follower in the nation's economic journey. Rather, it is a keen leader of India's evolution to a $5 trillion economy. When it comes to ease of doing business or building new age infrastructure, UP is setting an example for other states to follow. At the end of the day, ease of doing business is about an experience, and our experience with the administration has been truly wonderful. I personally look forward to this continued support as we continue to accelerate our investments in Uttar Pradesh across businesses. I would like to take this opportunity to assure Chief Minister Yogi Adityanadji and the administration that we will always and continue to be active partners in the remarkable development journey of Uttar Pradesh. I will conclude by taking inspiration from a Hindi culprit that aptly captured the story of folding in front of our eyes. Thank you. U.P.A. के तीसरे ग्राउंड ब्रेकिंग सेरिमिनी में आज आया है. यहाँ आना मैं एक बड़े सन्मान की बात समझता हूँ. मैं आपको गर्व के साथ बताना चाहता हूँ कि प्रदान मंत्री और मुखेम मंत्री जी डबल इंचिन वाले आदास में काम कर रहे हैं. अनुभा अपने आप में एक उधारन होता है. उतर प्रदेश में मेरा अनुभा तो बहुत शानदार और अद्बूद रहा है. आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ स्पीड ओफ इन्वेस्मेंट सक्सेस गजब का है. मैं आज चालिश वर्सों से कंस्ट्रक्शन बिजनेस में हूँ. और ऐसे चमतकार नहीं देखा मैंने. 2020 के आउगस में बाचीत हुई. लैंड अलोट्मेंट अक्टोबर में. डिसेंबर में ग्राउंड ब्रेकिंग. 2021 के फेबरियुरी में पूरे अप्रूवल्स आ गया. हमने मार्च 2021 में निर्मान कारिय शुरू किया. और आज मैं बड़े ही गर्व से साथ आप सभी को बताना चाहता हूँ कि इस साल आउगस में हम पहले डेटा सेंटर के साथ लाइव हो जा रहे हैं. हम यूपी में अगले पांच साल था. हर साल लगबग एक हजार क्रोर रुपेय सिर्फ डेटा सेंटर में इन्वेस्ट करेंगे ऐसी हमारी योजना है. मैं अपने अनुभावों के अधार पर आज इस मंच पर पूरे दावे से कह सकता हूँ कि यूपी की वर्तमान सरकार जो वादा करती है उसे पूरा भी करती है. मैं सभी से कहता हूँ वर्तमान यूपी सरकार आपको सफल बढाने के लिए आपका साथ काम करती है. एक बार मैं पुन्हाँ आप सभी इन्वेस्टर्स का उत्तर पर देश में हार्दिक स्वागत करता हूँ अभी नंदन करता हूँ बहुत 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 दन्यवाद जै हिंद्ध। I now very humbly request Mr. Matthew Arias of Air Lik-e-France to kindly come on dice and share his views. It is my honor and great pleasure to represent Air Lik-e-D at this groundbreaking ceremony and share with you about our latest investment in India. This is the fifth oxygen production unit to be built and operated by Air Lik-e-D in India and with an investment of 350 crore rupees about 40 million euros. This illustrates our renewed commitment towards Uttar Pradesh. On behalf of the Air Lik-e-D group, I would reiterate our strong commitment towards progressive investments in India in the coming years, in air separation plans, in healthcare, in specialty gases and related areas. We are keen to act for the people of India, the energy transition and we will proudly advocate India as an attractive business determination to various global companies. Thank you. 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 Oh boy. Thank you. जिस तरीके से उत्तर प्रदीश में निवेश करने का फैसला लिया है मैं जितना इस प्रदीश को जानता हूँ आपको आस्वस्त करना चाहता हूँ कि जितना प्रदीश सरकार के द्वारा सहयोग आप सबको प्राप्त हो सकता है वो निश्यत रूप से हमारे मुख्यमंत्री योगी आदित तनाजी के नेत्रत में वह पूरा का पूरा सहयोग प्राप्त होगा कामों का निस्तारण कितनी तेजी के साथ हो रहा है अभी हमारे किसी सम्मानितु जोग पटी ने यह बतलाया कि एक महीने के अंदर एक मामले में क्लियरंस हमको मिल गई दूसरे मामले में 15 दिन में मिल गई दो महीने में मिल गई इसकी सम्मभ़ता पहले कोई कलपणा नहीं कर सकता था और मैं कह सकता हूँ यह सब जो कुछ भी हुआ है उत्तरपदीश में भी मुख्य मंतरी योगी आजितनाजी के नितर्ट में हुआ है लेकिन इसके पहल पीशे वीजन और मारग दर्शन जी किसी का है तो हमारे प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी जी का है अस्दाईवर मुख्य मंतरियों के साथ सीधा समवादा साबित करना घंटों उनको समय देना और साथी चाथ कंसेप्ट देना आइडिया देना यह प्रधान मंतरी जी की प्रकृति है और नजदीक से मैंने देखा है अदबुत कालपनिक शमता के धनी हमारे यह प्रधान मंतरी जी है आज के आवसर पर इससे ज़्यादा कुछ न कहते हुए मैं पुना है अपने संसरी अंदर वाचन श्यत्र में एक बार आधानी प्रधान मंतरी जी का तहे दिल हारदिक अविनन्दन करता हूँ और स्वागत करता हूँ और मुख्य मंतरी योगी आदित तनाच जी के नितरत में हमारा उत्तरप्रईश्य स्टेजी के ताथ आगे बढ़ रहा है इसके लिए मैं योगी आदित तनाच जी को भी अपनी तरफ से धन्यवाद देते हुए अपना निवेजन समात करना हूँ तृतिये ग्राउंड ब्रेकिंग सरिमनी में उपस्तिज देश के लोग प्रिय और सश्वी प्रधान मंतरी से नरिंद्र मोदी जी देश के माने रक्सा मंतरी और लखनों के लोग प्रिय सांसद माने से राजनाज सिंग जी केंद्रिय भारिय उत्योग मंतरी माने डॉक्टर महेंदरनात पांडी जी उतरप्रदेश सरकार में मेरी बरिष्ट सहियोगी गान उपमुख्य मंती द्वे सिकेशो प्रसाद मोर्य जी, सिब्रजेश पाठक जी विधान सभा की माने ध्यक सी सतीस महना जी विधान परिष्ट के मान्य सभापती कुमर मानवेंदर सिंग जी उत्रप्रदेश के और द्योगिक विकास के मंतरी सेनन्द गुपाल गुपता नंदी जी और द्योगिक विकास के राज्य मंतरी से जस्वंत सेनी जी आज के समारों में उपस्तित देश के सभी उद्योग पतिगन निवेसक उद्यमी और उपस्तित सभी महनुभाव मैं सबसे पहले उत्रप्रदेश के स्थिर्थिय ग्राउन ब्रेकिंग सरेमनी में आदनी प्रधान मंतरी जी का उत्रप्रदेश की जनता की ओर से हिर्दे से स्वागत करता हूँ और विनन्दन करता हूँ मैं सौसर पर केंद्रिय मंतरी मानिय राजना सिंग जी का सभी केंद्रिय मंतरियों और देश से आए फे सभी हमारे प्रमुक उद्योग पतियों निवेसकों और उद्यमियों का भी मैं हिर्दे से स्वागत करता हूँ और विनन्दन करता हूँ मित्रों अभी आधनिय प्रधान मंत्री जी के नित्रत्व में केंद्र सरकार के सफलता के आठ वर्स पूरे हुए हैं ए आठ वर्स आजादी के अम्रित महत्सो वर्स के अउसर पर भारत को विगत आठ वर्सों के दोरान जीवन की प्रते एक छेत्र में जिन नई उचाईयों को प्राप्त करने का उसर प्राप्त हुआ है उसकी सर्वत्र सराहना हुई है मैं इस वर्स पर आधनिय प्रधान मंत्री जी को आठ वर्स के देश के एक ससी नित्रत करता की रूप में सफलता प्रुवक इन आठ वर्सों की हिर्दे से बढ़ाई देते वे उनका इस वसर पर हिर्दे से अविनदन करता हूँ श्वागत करता हूँ फर्वरी दोहजार एठारह में आधनिय प्रधान मंत्री जी ने उत्तरप्रदेश के पहले इंवेस्टर समिट का उदगाटन इसी लखनों में किया था 2018 के बाद अब तक 2018 में प्रथम इन्वेस्टर समिट के समय हमें 4,68,000 करोड़ उपे के निवेस के प्रस्ताव प्राप्त हुई थे जिनें बिगत 5 वर्सों के दोरान जिन मैंसे 3,00,000 करोड़ उपे से अधिक के निवेस्टर समय जमीनी धरातल पर हमें उतारने में मदद मिली और आज करोना काल खंड के दोरान भी प्रधान मंत्री जी के मार्क दर्सन में उनकी पेड़ा से जीवन और जीविका को बचाने के साथ ही प्रदेश के अंदर निवेस प्रस्ताओं को भी सफलता पुर्वग लागू करने के जिस अभिहान को राज्य सरकार ने आगे वढ़ाया था उसका पेड़ाम था कि उत्तर प्रदेश में इस दोरान लगभग 66,000 करोड उपे के निवेस के प्रस्ताओं हमें प्राप्त हुए थे जिने हम लोगों ने पुरी मश्बूती के साथ जमीनी धरातल पर उतारने में सफलता भी प्राप्त की और आज उत्तर प्रदेश का यत्तिरतिय ग्राउंड ब्रेकिंग का सरिमनी यहाँ पर आधनिय प्रदान मंत्री जीके करकमलों से संपन होने जा रहा है जिसमें 80,000 करोड उपे की लागत से नई प्रियोजनाओं के कारे को आगे वढ़ाने की दिश से यह कारेकरम आज यहाँ पर प्रारम हो रहा है 1400 से दिख जो निवेस की प्रियोजनाएं हैं इनमें डाटा सेंटर की हैं किरसी और संबद छेतर है आई टी एम एंड एलेक्टोनिक्स का छेतर है इन्फरस्टक्चर मैंनिफैक्चरिंग हद करगा यवं टेक्स्टाइल MSME आदी छेतरों की इन प्रियोजनाओं में जिनके माध्ध्यम से 5 लाग प्रत्यक्स और 20 लाग प्रत्यक्स रोजगार के सिरजन इसके माध्ध्यम से उत्तर प्रत्यक्स को प्राप्त होंगे हम लोगों ने विगत पांच वर्स के दोरान आधने प्रधान मंत्री जी के उस मंत्र को अंगिकार किया जिसमें रिफॉर्म, परफॉर्म और ट्रांस्फॉर्म के मंत्र आधने प्रधान मंत्री जी ने देश को दिये थे आज मुझे बताते वे प्रसंता है कि आदने प्रधान मंत्री जी के मार्क दर्शन में विगत पांच वर्सों के अंदर उत्तरप्रदेश अपनी अर्थ विवस्ता को छटी अर्थ विवस्ता से दूसरी अर्थ विवस्ता की ओर अग्रसर करने में तेजी के साथ आगे वढ़ रिफोर्ड में उत्तरब्रदेश के साथ अस्तानों की उलेखनिया बढ़ती उत्तरब्रदेश को प्राप्त हुई है और उत्तरब्रदेश ने अपने परंपरागत उद्यम को बढ़ाते हुए आज वन डिस्टिक वन प्रॉडक्ट जैसी योजनाओं के माध्यम से इनके प्रभावी क्रियावन के फलसुरू उत्तरब्रदेश नर्यात को 88,000 करूड उपे से वढ़ा करके 1,56,000 करूड उपे सालाना करने में भी उत्तरब्रदेश को सभलता प्राप्त हुई है उत्तरब्रदेश ने तो 2017 में अपनी ओध्यों की निवेस और रोजगार प्रोशाहन नी थी लागू की थी और इसके साथ ही हम लोगों ने प्रदेश में इन्वेस्मेंट फेंट्री जो फेंड ली 20 सेक्टोरियल पॉल्सीज को भी हम लोगों ने उद्यमिता इनोवेशन और मेकिन इंडिया की तर्च पर आगे वढ़ाने का कारे किया स्रम भूमियामंटन संपत्ति रेजिस्टेशन प्रयावरणिय अनुमूदन निरिक्षन वीनियमन कर भुक्तानादी के छेत्रों में रिकार्ड 500 सेथिक सुधार हम लोगों ने इस दोरान लागू किये 40 विभागों के 1400 सेथिक जो कॉम्प्लाइंस थे उन्हें हम लोगों ने समाप्त किये दिश्टल सिंगल विंडो किल्डेंस प्लेटफॉर्म निवे समित्र के रुप में 29 विभागों की 349 सेवाएं आज इन्वेस्टर्स को यूपी में ऑनलाइन प्राप्त हो सकती है मेगा यम उस से उच सेणी के उद्योगों को आविदन करने के 15 दिन के भीतर भूमि प्रदान करने का प्रावधान भी हम लोगों ने इस विवस्था के साथ लागो किया और साथ ही साथ प्रदेश में हम लोगों ने इस दोरान प्रदेश के अंदर जो निवेस फेंडी माहूल बनाने कानून विवस्था को बेहतर करने प्रमपरागत उद्यम को आदनिय प्रदान मंत्री जी के मार्क दरस्थन में वन डिस्टिक वन प्रोड़क्ट के माद्यम से आगे वढ़ाने का जो कारे किया एक करोड एक सट लाग से दिक युवाओं को हम लोगों ने प्रदेश में निजी छेतर में रोजगार सिर्जन की दिसा में मदद करने में भी सपलता प्राप्ट की और केंद्र और राज्य सरकार की जो भी भी इन प्रकार की उन योजनाओं से जो आर्थिक स्वावलंबन का मार्क प्रसस्थ करती हैं साट लाख ऐसे हमने परंप्रागत उद्धियम्यों को भी इस योजना के साथ जोड़ा तो पाँच लाख नौचवानों को सरकारी नौकरी भी हम लोगों ने बिगत पाँच वर्सके अंदर उत्तर प्रदेश के अंदर उपलब्द करवाई और इसी का पेड़ाम है कि आज उत्तर प्रदेश में जो अनिम्प्लामेंट रेट है वो 18 प्रदेश से घट करके 2.9 प्रदेश में पर्मकुत पादा नियुम निर्यात के अंदरों का निर्वाद कनेक्टिविटी की दिस्से पुरवांचल एक्सप्रेश वे का लोकारपन आदरिय प्रदान मंत्री जी के करकमलों से नौबर 2021 में संपन हो चुका है बुंदेलखंड छेत्र जो आजादी के बाद से विकास और जल के लिए तरस्ता था आज बुंदेलखंड एक्सप्रेश वे और डिफेंस कोरिडोर के दो परमुक नोड बुंदेलखंड में जांसी और चित्रकूट में बन रहा है तो बुंदेलखंड एक्सप्रेश वे भी इस जून की अंद तक बन करके तयार हो जाएगी इसके साथ ही बुंदेलखंड में हर घर नल की योचना के माद्यम से भी प्रतेक घर तक सुद्ध पेजल की आपूर्ती के कारे करम को भी युद्धस्तर पर हम आगे वढ़ा रहे हैं पुर्वांचल और बुंदेलखंड एक्सप्रेश वे के साथ ही उत्तरप्रदेश वरतमान में पांच एक्सप्रेश वे के साथ कारे कर रहा है जिनमें युद्धस्तर पर कारे चला है तीन अंतराश्टी हवाई एड़े वरतमान में उत्तरप्रदेश के अंदर संचाली थे नुएडा इंटरनेशनल एरपोर्ट ता मर्यादा प्रसुत्तम स्रीराम अंतराश्टी हवाई एड़ा आयुद्या के संचालन होने पर आगा अनसी से हल्दिया सेक्षन वरतमान में संचाली थे और उत्तरप्रदेश में डिफेंस इंडस्टीरियल कोरिडोर में भी छै नोड्स विक्सित के जा रहे हैं लखनो नोड में ब्रमोस मिसैल के निर्मान की काई ता जहांसी नोड में भारत डैनेमिक्स लिम्टेट की काई अस्तापित की जा रही है आराटीयस का निर्मान उत्तरप्रदेश के अंदर दिल्ली मेरट के बीच में प्रगति पर है प्यम गतिसक्ती नेशनल मास्टर प्लान के माद्गम से प्रदेश में इंफ्रस्टक्चर डेबलमेंट को बढ़ावा मिलना है सरकार नवेस करताओं क करने के लिए पूरी तरह प्रतिवद्ध है आज का ग्राउंड ब्रेकिंग का सरेमनी जिसमें आधनिये प्रधान मंत्री जी ने अपने किरपापूर्ण उपस्तिति से उत्तर प्रदेश को एक नई पहचान दिलाने के सविहान में अपना स्रिवात प्रदान करने के लिए स्वेम आधनिये प्रधान मंत्री जी यहां पर पस्तित हैं में उत्तर प्रदेश की 25 करोड जनता की ओर से उनका हिर्दे से स्वागत और अविनंदन करते वे आभार विक्त करता हूं केंद्रिये मंत्रियों और सभी अपने देश के सभी प्रमुक उद्योपतियों प्रमु बल्कि उत्तर प्रदेश सरकार की नीतियों के अंतरगत उन्हें हर प्रकार का संग्रक्षन भी प्राप्त होगा आप सब को मैं उत्तर प्रदेश पर विश्वास ब्रक्त करने के लिए हिर्दे से धन्यवाद देता हूं धन्यवाद जैहिं मैं अत्यंत विनम्रता पूर्वक माननी प्रदानमंत्री शीनरेंद्र मोदी जी से नरोध करूंगा क्रपया डिजिटल ग्राउंड ब्रिकिंग के उद्धाटन के लिए मंच के अग्रभाग में पधारें माननी प्रदानमंत्री महोते उत्यों जान के लाद प्रदानमंत्री मानन विए माननी प्रदानमंत्री शोर्ड़िं आजिए भीया है प्रॉप्राइब करें अगर हमें बनना है सर्वश्रेष्ट तो खुद से स्पर्धा करनी होगी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के नित्रित्म में मुख्यमंत्री योगी आदित तिनाथ उत्तर प्रदेश को भारत और विश्व के सर्वोत्तम व्यापार और निवेश स्थानों में परिवर्तित करने के लिए निरंतर कार्रे कर रहे हैं इस प्रयास में प्रथम इन्वेस्टर सबिट में प्रदेश की सरकार की नीतियों में विश्वास जताते निवेशकों से 4,68,000 करोड के निवेश प्राप्थ हुए जिनमें देजी से कारे प्रारफ हुए तथा पहले GBC और दूसरे GBC का कुल मिलाकर 1,29,000 करोड रुपे के प्रस्तावों को जमीन पर लाने का समारोह आयोजित किया गया और अब तक 3,000,000 करोड रुपे से अधिक की परियोजनाएं क्रियानवयन के विभिन चरणों में अब 2022 में उत्तरप्रदेश सरकार प्रस्तुत करती है UP GBC 3.0 तीसरे ग्राउंड ब्रेकिंग समारोह के अंतरगत 80,224 करोड रुपे की लागत की 1406 परियोजनाओं का शुभारम किया जाएगा GBC 3.0 के तहर निवेश, डेटा सेंटर, आईटी और इलेक्रोनिक्स, इंफ्रस्ट्रक्चर, हदकरगा और कपड़ा, रीनियोबल एनरजी, आवास, स्वास्थि, शिक्षा, रक्षा और एरोस्पेस, विनिर्मान और MSME के क्षेत्र में पूरे उत्तरप्रदेश में होगा ज अधान मंत्री जी के नए भारत और आत्मन निर्भर भारत के विजन से प्रेरित है, उत्तरप्रदेश में आज विवसाय को यदि एक आधर्श वातावरन प्राप्त हुआ है, तो राज्ज में प्रमुख शासकी सुधारों, उत्कृष्ट कानून एवं विवस्था की स्थ प्रगती शील नीदियां तथा एक्स्प्रेस वेज, हवाई अध्डों, लोजिस्टिक सुविधाएं, मेट्रो, निर्भाद बिजली एवं औध्योगिक गलियारों सहित, अत्याधुनिक ग्रीन फील्ड बुनियादी धाचे के विकास की सुद्र नीव पर एक जीवन्त न कामलों के घटे ग्राफ ने प्रुदेश में बिजनस फ्रेंडली माहौल को निरंतर बेहतर बनाया है, इस ओफ दोइंग बिजनस में उत्तर प्रुदेश 12 स्थानों की चलांग लगाकर आज देश में दूसरे स्थान पर है, इस पोजिशन को प्राप्ट करने में योगी सर से बड़े डिजिटल सिंगल विंडो पोर्टल्स में से एक है, वो उत्तर प्रुदेश के उद्यमियों को 349 ओनलाइन सेवाएं प्रदान करता है, साथ ही ये राष्ट्रियस सिंगल विंडो प्लैटफॉर्म के साथ पूरी तरह से एक इक रिद्भी है भारत में आज MSME की संख्या उत्तर प्रदेश में सबसे अथिक है प्रदेश ने प्रतेक जिले से एक प्रॉदक्ट को बढ़ावा देने के लिए वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रॉदक्ट ओडियोपी पहल शुरू की है आज ओडियोपी ने नकेवल स्थानिय कला को पुद्साहित किया है साथ ही 6 लाख लोगों को सीधे और लाखों कारीगरों को अप्रत्यक्ष रूप से जोड़ा है और 5 साल में MSME में 2 करोड लोगों को रोजगार दिलाया है आज 75 जनपदों के 62 उत्पाद e-commerce portals के माध्यम से देश और दुनिया भर में खरीदे जा रहे है उत्तर प्रदेश में ODP की सफलता के बाद अब गेंद्र सरकार इस योजना को देश भर में लागू कर रही है आज उत्तर प्रदेश भारत में खुपभोक्ता इलेक्ट्रोनिक्स का सबसे बड़ा उत्पादक है और डेटा सेंटर के लिए एक पसंदीदा गंतव्य के रूप में उभर रहा है अगस्ट 2020 में COVID के चरम पर हमने पहली बार उत्तर प्रदेश सरकार से संपर्ट किया सफलता के निरंतर नए आयाम चूना संभब हुआ है इंटेंट के इंवेस्टमेंट में परिवर्तित होने से हमारा नया प्रोजेक्ट एरेलोई टेक्नोलोजी इस प्रोजेक्ट के लिए यूपी गवर्मेंट में कुल 15 दिनों में हमको 50 एकर लैंड और सारी अप्रूवल्स दिलाए जो कि आज से पहले ऐसा कलपना करना भी असंभब था अप्रेल 2020 में जब विश्व कुरोना महामारी से जूज रहा था तब प्रधान मंत्री मोदी के पधजिन्हों पर चलते हुए उत्तर प्रधेश ने आपदा में अवसर देखते हुए एक हेल्प देस्क की स्थापना की इस हेल्प देस्क के तहट विश्व की प्रमुख कंपनियों ने कुरोना महामारी के दोरान प्रधेश में 60,000 करोड रुपे के निवेश का प्रस्ताव पराप्त किया जिससे लाखों युबाओं को रोजगार के अवसर प्राप्त हुए करोना काल में हमने पेटिये फाउंडेशन ने लखनों से लेकर अलिगर तक ऑक्सिजन प्लांट्स लगवाए हजारों की संख्या में कंसेंटरेटर उपलब्द करवाए उत्तर प्रदेश हमारे लिए हमेशा घर रहेगा हम इस राज की सफलता में अपनी भागेदारी में हमेशा और बढ़ोतरी करते रहेंगे मुख्यमंत्री योगी आदित दिनाथ ने अपने दूसरे कारेकाल की पहल उत्तर प्रदेश को एक ट्रिलियन डॉलर की अर्थ विवस्था बनाने के लक्षे के साथ की है और इस लक्षे को प्राप्त करने के ब्लू प्रिंट पर कार्य प्रारंब किया जा चुका है निवेश के क्षेत्र में असीमित अवसरों का प्रदेश मुख्य मंत्री योगिया दित्तिनात के निद्रित्व में उत्तर प्रदेश प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के समरिध भारत के विजन 2047 को साकार करने के लिए कटिपद्ध है उत्तर प्रदेश के यशश्वी मुख्य मंत्री सिमान योगिया दित्तिनात जी लखनों के सांसत और भारत सरकार के हमारे वरिष्ट साथी सिमान राजिनात सिंजी केंद्रिय मंत्री मंदल के मेरे अन्य सहियोगी गण यूपी के उपर मुख्य मंत्री राजिसरकार के मंत्री गण विधान सभाव और विधान परिशत के स्पीकर महवद आए यहाँ पस्तित उद्योग जगत के सभी साथी अन्य महानुभाव देवी और सज्जनो सबसे पहले तो मैं उत्तर प्रदेश के सांसत के नाते काशी के सांसत के नाते निवेशकों का स्वागत करता हूँ और निवेशकों का मैं इसलिए धन्यवाद करता हूँ कि उन्हों ने उत्तर प्रदेश की युवाद शक्ति पे भरोसा किया है उत्तर प्रदेश की युवाद स्वाद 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 उनका सामर्थ, उनकी समझ, उनका समर्पन, आपके सभी सपने संकल्पों को सिद्ध करके रहेगा, यह मैं आपको विश्वाद दिलाता हूँ। काशी का सांसद हूँ, एक सांसद के नाते, मैं यह लोब छोड़ नहीं सकता हूँ, मोब छोड़ नहीं सकता हूँ, तो मैं इतना तो चाहूंगा, कि आप लोग बहुत व्यस्त होते हैं, लेकिन कभी समाई निकाल करके मेरी काशी देख क्या आईए, काशी बहुत बढ़ली है काशिप बहुत बदल गई है विश्वकी ऐसी नगरी अपनी पुरातन सामर्थ के साथ नए रंगरुप में सज़ सकती है ये उत्तरपदेश की ताकत का जीता जाकता उदान है साथिया यूपी में असी हजार करोण रुपे से ज़्यादा के निवेश से सम्मंदित समझोते यहां हुए है ये रिकॉर्ड निवेश यूपी में रोजगार के हजारों नए अवसर बनाएगा ये भारत के साथ ही उत्तरपदेश की ग्रोथ स्टोरी पर बढ़ते विश्वास को दिखाता है आज के इस आयोजन के लिए मैं यूपी के नवजवानों को विशेश बढ़ाई दूँगा क्योंकि इसका सबसे बड़ा लाब यूपी के युवकों को यूतियों को हमारे नई पीडी को होने वाला है साथ योई समय हम अपनी आजहादी के 75 विवर्ष का पर्व मना रहे हैं आजहादी का अमरित महोसो मना रहे हैं यह समय अगले 25 वर्षों के लिए अमरित काल, नए संकल्प का काल, नए लक्षों का काल और नए लक्षों को प्राप्त करने के लिए सबका प्रयास के मंत्र को ले करके परिश्णम की पराकाष्ठा करने का अमरित काल है आज दुनिया में जो वैश्विक परिस्थित्यां बनी है वो हमारे लिए बड़े आउसर भी लेकर आई है दुनिया आज जिस भरोसे मन साथी को तलास रही है दुनिया तलास रही है उस पर खरा उतरने का सामर्थ सिर्फ हमारे लोगतांत्रिक भारत के पास है दुनिया आज भारत के पोटेंशल को भी देख रही है और भारत के परफर्फर्मंस की भी सराना कर रही है कोरोना कान में भी भारत रुका नहीं बलकि अपने रिफर्मंस की गती को और बढ़ा दिया इसका परणाम आज हम सभी देख रहे हैं हम G20 अर्थ बवस्ताओं में सबसे तेजी से ग्रो कर रहे हैं आज भारत ग्लोबल रिटेल इंडेस में दूसरे नमबर पर हैं भारत दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा एनरजी कंजुमर देश हैं बीते साल दुनिया के सो से अधिक देशों से 84 बिलियन डॉलर का रिकॉर्ड एफडी आई आया है भारत ने बीते बित्तिय वर्ष में 417 बिलियन डॉलर यानि 30 लाग करोड रुपिय से जादा का मर्केंडाइज एक्सपोर्ड करके नया रिकॉर्ड बनाया है साथियों एक राष्ट के रूप में अब ये समय अपने साजा प्रयासों को कई गुणा अधिक बढ़ाने का है ये एक ऐसा समय है जब हम अपने फैसलों को सिर्फ एक साल या पांच साल को देखते विए सिमित नहीं रख सकते भारत में एक मजबूत मैनुफेक्टरिंग इको सिस्टिम एक मजबूत और डाइवर्स वैल्यू और सप्लाइचेन विख्षित करने के लिए हार किसी का योगदान आवश्यक है सरकार अपनी तरफ से निरंतर नीतियां बना रही है पुरानी नीतियों में सुधार कर रही है अभी हाली में केंद्र की NDA सरकार ने अपने आठ वर्स पूरे किये है इन वर्सों में हम जैसा अभी योगी जी बता रहे थे रिफॉर्म पर्फॉर्म ट्रांस्फॉर्म के मंत्र के साथ आगे बढ़े है हमने पॉलिसी स्टैबिलिटी पर जोर दिया है कोडिनेशन पर जोर दिया है इज अब डूइंग बिद्नेस पर जोर दिया है बीते समय में हमने हजारों कम्प्लाइंस खतम किये है पुराने कानूनों को समात्र किया है हमने अपने रिफॉर्म से एक राष्ट के रुप में भारत को मजबूती देने का काम किया है वन नेशन वन टैक्स जीएस्टी हो वन नेशन वन ग्रीड हो वन नेशन वन मुबिलिटी कार्ड हो वन नेशन वन रशन कार्ड हो यह सारे प्रयास हमारी ठोस और स्पष्ट नितियों का प्रतिवीम है जब से यूपी में डबल इंजिन की सरकार बनी है तब से यूपी में भी इस दिशा में तेजी से काम हो रहा है विशेश कर यूपी में जिस प्रकार कानून व्यवस्ता की स्थिति सुदरी है उसे व्यापारियों का भरोसा लोटा है बिजनेस के लिए सही माहूल बना है बीते वर्षों में यहां की प्रशासनिक शमता और गवनन्स में भी सुदार आया है इसलिए आज जनता का विश्वास योगी जी की सरकार पर है और जैसे उद्योग जगत के साथी अपने अनुभव के आधार पर अभी उत्तर प्रदेश की सराना कर रहे थे मैं सांसत के नाते अपने अनुभव बताता हूँ कभी हमने कोई उत्तर प्रदेश के अइडिमिस्ट्रेशन से निकरते नहीं देखा था कभी मुख्य मंत्रियों की मीटिंगों में लोग आया करते थे तो वहाँ के एजन्डा कुछ अलग होते थे लेकिन एक सांसत के रुप में जब मैं यहां काम करने लगा तो मेरा विश्वास अनेक गुना बढ़ गया कि उत्तर प्रदेश क्या बिरोक्रसी उत्तर प्रदेश के एडिमिस्ट्रेशन में वो ताकत है जो देश उनके पाँच चाहता है जो बात उद्द्योग जिगत के लोग कह रहे थे एक सांसत कहनाते मैंने स्वयम ने इस सामर्थ को अनुभव किया है और इसलिए मैं यहां सरकार के सभी बिरोक्रस सरकार के छोटे मटे हर भेक्ति को यह जो मिजाज उनका बना इसके लिए बढ़ाई देता हूँ उनका अभिनांदन करता हूँ साथियों आज यूपी की जनता ने 37 साल बाद किसी सरकार को फिर से सत्ता में वापस लाकर अपनी सेवे का जिम्मदारी सौपी है साथियों उत्तरप्रदेश में भारत की पांचवे छठे हिस्से की आबादी रहती है यानि यूपी के एक व्यक्ति के बहतरी भारत के हर छठे व्यक्ति के बहतरी होगा मेरा विश्वास है कि यूपी ही है जो 21 सदी में भारत की ग्रोर स्टोरी को मोमेंटम देगा और इसी दस वर्ष को आप देख लीजिए एक उत्तरप्रदेश हिंदुस्तान का बहुत बड़ा ड्राइविंग फोर्स बनने वाला है जी ये दस वर्ष आपको दिखाई देगा जहां परिश्रम की पराकस्टा करने वाले लोग हो जिस प्रदेश में देश की कुल आबादी का सोला प्रतिशत से अधिक कंजुमर बेज हो जहां पांच लाग से अधिक आबादी वाले एक दर्जन से जादा शहर हो जहां हर जीले का अपना कोई न कोई खास प्रोड़क्ट हो जहां इतनी बड़ी संख्या में MSM इस हो लगूत्योग हो जहां अलग-अलग मौसमों में अलग-अलग कृशी उत्पादों अनाज, फल, सब्जियों की बहार हो जिस प्रदेश को गंगा, यमुना, सर्यू समेथ अनेक नदियों का आशिरवाद प्राप्त हो ऐसे युपी को तेज विकास से भला कौन रोप सकता साथियों, अभी इस बजेट में ही हमने गंगा के दोनों किनारों पर भारत सरकार की बजेट की बात कर रहा हो पाँच-पाँच किलोमेटर के दायरे में केमिकल फ्री, नेचरल फार्मिंग का कोरिडूर बनाने की गोश्णा की है डिफेंस कोरिडूर की चर्चा तो होती हैं लेगि इस कोरिडूर की कोई चर्चा नहीं करता है यूपी में गंगा ग्यारा सो किलोमेटर से ज़्यादा लंबी है और यहां के पचीस से तीस जिलों से होकर गुजरती है आप कलपना कर सकते हैं कि नेचरल फार्मिंग की कितनी बड़ी संभावना यूपी में बनने जा रही है यूपी सरकार ने कुछ वर्ष पहले अपनी फूड प्रोसेसिंग नीती भी गोशित की है मैं समझता हूँ कॉर्परेट वर्ल के लिए और यहां जो उद्द्योग जगत ये लोग हैं उनसे मैं आगरा पुरवक इस विशे पर कहना चाहता कॉर्परेट वर्ल के लिए इस समय एगरिकल्चर में इन्वेस्टमेंट की एक गोल्डन अपर्चिनिटी है साथ क्यों तेज विकास के लिए हमारी डबल इंजिन की सरकार इंफ्रास्ट्रेक्टर इन्वेस्टमेंट और मैंडिफेचरिंग तीनों पर एक साथ काम कर रही है इस साल के बजेट में साड़े साथ लाग करोड रुपिये के अभूत पुर्व केपिटल एक्सपेंडिचर का एलोकेशन इसी दिशा में उठाया गया कदम है मैनिफेक्टरिंग को बढ़ावा देने के लिए हमने पियलाई स्किम्स गोशित की हैं जिनका लाग आपको यहाँ यूपी में भी मिलेगा यूपी में बन रहा डिफेंस कोरिडोर भी आपके लिए बहतरीन संभावनाई लेकर आ रहा है भारत में आज डिफेंस मैनिफेक्टरिंग पर जितना जोर दिया जा रहा है उतना पहले कभी नहीं दिया रहा आत्म निर्भर भारत अभ्यान के तहट हमने बड़ी हिम्मत के साथ फैसला किया है हमने तीन सो चीजे ऐसी आइडेंटिफाय की है और हमने निरने किया है कि ये तीन सो चीजे अब विदेश से नहीं आएगी यहने मिल्ट्री एक्विपेंट से जुड़ी हुई ये तीन सो चीजे है मतलब डिफैंस के शेतर में जो मैनिफेक्टरिंग में आना चाहते है उनके लिए इन तीन सो प्रोड़क के लिए तो मार्केट एश्रोड मार्केट अवेलेबल है इसका भी आपको बहुत ज़्यादा लाब मिलेगा साथियों हम मैनिफेक्टरिंग और ट्रांस्पोर्ट जैसे पारंपारिक बिजनेश की डिमांड को पुरा करने के लिए फिजिकल इंट्रा सरक्टर को आधुनिक बना रहे हैं यहाँ यूपी में भी आधुनिक प्रावर ग्रीड हो गैस पाइट्लाइन का नेटवर्ग हो या फिर मल्टी मोडल कनेक्टिमिटी सभी पर 21 सदी की आवश्रत्ताओं के अनुसार काम हो रहा है आज यूपी में जितने किलोमेटर एक्सप्रेस वेपर काम हो रहा है वो अपने आप में एक रिकॉर्ड है आधुनिक एक्सप्रेस वेपर का ससक्त नेटवर्ग उत्तर प्रदेश के सभी एकॉनमिक जौन्स को आपस में कनेक्ट करने वाला है जल्द ही यूपी की पहचान आधुनिक रेलवे इंफ्रासेक्टर के संगम के रुप में भी होने वाली है इस्टन और वेस्टन डेडिकेटेट ट्रेट कोरिडोर यही यूपी में आपस में एक दुसरे से जुड़ने वाले हैं जेवर समेत यूपी के पाँच इंटरनेशनल एरपोर्ट यहां की इंटरनेशनल कनेक्टिविटी को और मजबूत करने वाले हैं ग्रेटर नोइडा का क्षेत्र हो यहां फिर पारनसी यहां दो मल्टी मॉडल लोजिस्टिक ट्रांसपोर्ट हब का अंदिरबान भी हो रहा है industrial strategy के हिसाब से logistic के हिसाब से UP देश के सबसे आधुनिय के infrastructure वाले राज्यों में शामिल हो रहा है UP में बढ़ती हुई ये connectivity और बढ़ता हुआ investment UP के युवाओं के लिए अनेक नए आउसर लेकर आ रहा है साथियों आधुनिक infrastructure के निर्मान में गती आएं इसके लिए हमारी सरकार ने PM गती शक्ती नेस्टर मास्टर प्लान बनाया है एक केंद्रे सरकार, राच सरकार अलग-अलग भिभाग अलग-अलग एजन्सिया इतना ही नहीं स्थानिय स्वनाज के संस्थाओं तक को सभी को एक साथ जोड़ना उसी प्रकार से प्रावेट सेक्टर बिजने से जुड़े संस्थानों को एक प्लेटफोर्म पर लाने का काम ये PM गती शक्ती योजना के द्वारा हो रहा है इस प्लेटफोर्म के माध्यम से किसी भी प्रोजेक्ट से जुड़े हर स्टेकोल्डर को रियल टाइम जानकारी मिलेगी अपने अपने हिस्य का काम उसे कब तक पुरा करना है उसकी प्लानिंग वो समय पर कर पाएगा बीते आठ साल में प्रोजेक्ट को समय पर पुरा करने का जो नया कल्चर देश में विटसित हुआ है उनको ये नए आयाम देगा साथ योग बीते बर्षों में भारत ने जिस तेजी से काम किया है उसका एक उधारा हमारी डिजिटल क्रांती है 2014 में हमारे देश में सिर्फ साड़े छे करोड ब्रॉड बेंड सब्सक्राइबर थे आज इनकी संख्या 78 करोड से जादा हो चुकी 2014 में एक जीबी डेटा करीब करीब 200 रुपिय का पड़ता था आज इसकी कीमत घटकर 11-12 रुपिय हो गई है भारत दुनिया के उन देशों में है जहां इतना सस्ता डेटा है 2014 में देश में ग्यारा लाग किलो मिटर का अप्टिकल फाइबर था अब देश में बिछाए गए अप्टिकल फाइबर की लंबाई 28 लाग किलो मिटर के पार कर चुकी 2014 में देश में 100 से भी कम एन्य हंड्रेट भी नहीं 100 से भी कम ग्राम पंचायतों में अप्टिकल फाइबर पहुँचा था आज अप्टिकल फाइबर से जुड़ी ग्राम पंचायतों की संग्या भी पोने 2 लाग को पार कर गई है 2014 में देश में 90 हजार के आजपास ही कॉमन सर्विस सेंटर से आज देश में कॉमन सर्विस सेंटर की संख्या भी 4 लाग से जादा हो गई है आज दुनिया के डिजिल्टल ट्रांजेक्शन का करिब करिब 40 प्रतिशत भारत में हो रहा है दुनिया का 40 प्रतिशत किसी भी हिंदुस्तानी को गर्व होगा जिस भारत को लोग अनपंड बताते हैं वो भारत ये कमाल कर रहा है हमने बीते 8 वर्षों में डिजिटल कांटी के लिए जिस फाउंडेशन को मजबूत किया उसी का नतीजा है कि आज अलग-अलग सेक्टर्स के लिए इतनी संभावनाए बन रही है इसका बहुत बड़ा लाप हमारे युवाओं को मिला है 2014 से पहले हमारे हाँ कुछ सो स्टार्टप भी थे लेकिन आज देश में रजिस्टर स्टार्टप की संख्या भी सत्तर हजार के आस्पात पहुंच रही है अभी हाल ही में भारत ने सो यूनिकॉन का रिकॉर्ड भी बनाया है हमारी नई एकॉनमी की डिमांड को पुरा करने के लिए डिजिटल इंफ्रासेक्टर की मजबूती का बहुत लाब आप लोगों को मिलने वाला है साथियो मैं आपको अस्वस्त करता हूँ कि यूपी के विकास के लिए आत्म निर्वर भारत के निर्मांड के लिए जिस भी सेक्टर में जो भी रिफाम आवश्चक होंगे वो रिफाम निरंतर किये जाते रहेंगे हम नीती से भी विकास के साथ है निर्वयों से भी विकास के साथ है नियत से भी विकास के साथ है और स्वमाव से भी विकास के साथ है हम सब आपके हर प्रयास में आपके साथ होंगे और हर कदम पर आपका साथ देंगे आप पुरे उच्छा से उत्तर प्रदेश की विकास यात्रा में शामिल हो उत्तर प्रदेश के भविश्च का निर्मान आपके बविश्य को भी उजवल बनाएगा ये बिन-बिन सिच्वेशन है ये निवेज सभी के लिए शुभ हो सभी को लाब देने वाला हो इसी कामना के साथ इतनी शुभम कहते हुए आप सभी को बहुत-बहुत उपकामना है धन्यवाद अजय को बहुत-बहुत